अपने आप को एशिया की सबसे बड़ी सुपर पावर कहने वाले चीनी कम्युनिस्ट सदमे में जा चुके हैं। पड़ोसी देश पाकिस्तान के लोग शोक में हैं तो वहीं बात करें अंग्रेज़ों की तो उनकी तो सबसे बुरी हालत है, क्योंकि उनकी मानसिक स्थिति ऐसी हो चली है जैसा कुछ दिनों में उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाना पड़ जाए, वो भी पागलों के अस्पताल में। और ऐसा होना लाजमी भी है, क्योंकि पिछले 24 घंटों में एक ऐसी खबर निकलकर सामने आई है जिसने इन तीनों देशों को 440 नहीं 880 वोल्ट का झटका दे डाला है। खुद भारत के अंदर कुछ जो भारतीय लोग हैं, जो पिछले कई दशकों से सिर्फ़ एक ही काम करके कमा खा रहे हैं, वो है भारत की आलोचना, भारतीय अर्थव्यवस्था को डिमीन करना और उसे नीचा दिखाना। उन लोगों के मुँह पर भी अब परमानेंट ताले लगने जा रहे हैं और उनकी जो एक कमाई का साधन था, ये भी बंद होने जा रहा है। लेकिन ऐसा हो क्यों रहा है तो इसका कारण है एक खबर जो विस्तार से मैं अब आपको बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, हुआ कुछ ऐसा है कि पिछले कई सालों से भारत सरकार का एक ही लक्ष्य है कि भारत की जो अर्थव्यवस्था है उसे जल्द से जल्द पाँच ट्रिलियन डॉलर के आंकड़े तक पहुंचाना। और ऐसा हम इसलिए चाहते हैं क्योंकि जिस दिन ये होगा उस दिन भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगी। पहले पर अमेरिका, दूसरे पर चीन और तीसरे पर आ जाएगा भारत। अभी का हिसाब कुछ ऐसा है कि पहले और दूसरे के तो स्थान बिल्कुल फिक्स हैं, अमेरिका, चीन। तीसरे नंबर पर आता है जर्मनी। जी हाँ, इसी साल जापान, जो कि 20 सालों से लगातार दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना हुआ था, उसे जर्मनी ने पछाड़ दिया और जर्मनी दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया। जापान चौथे नंबर पर खिसक गया। लेकिन इसका कारण ये नहीं था कि जर्मनी बहुत तेजी से आगे बढ़ा हो, उसकी जीडीपी ग्रोथ अच्छी हुई है। उसका कारण ये है कि जर्मनी जापान दोनों की जीडीपी गिर रही है, लेकिन जापान की रफ्तार गिरने की कुछ ज़्यादा है, इसीलिए वो जर्मनी से नीचे आ गया, जर्मनी ऊपर नहीं गया। लेकिन फिलहाल जो लेटेस्ट आंकड़े हैं उनके अनुसार जर्मनी की जीडीपी है चार दशमलव पाँच ट्रिलियन डॉलर, यानी कि साढ़े चार। वहीं जापान की बात करें तो उनकी जीडीपी है चार दशमलव एक ट्रिलियन डॉलर। लेकिन इसी बीच भारत की तरफ से एक बड़ा सरप्राइज आ चुका है। आप अपने स्क्रीन पर देखिए, अभी-अभी रिपोर्ट निकलकर सामने आई है कि भारत की जीडीपी तीन दशमलव सात ट्रिलियन डॉलर पर जो टिकी हुई थी, वहाँ से उसने मैसिव जंप लिया है लगभग डेढ़ सौ बिलियन डॉलर का, और अब वो पहुँच चुकी है तीन हजार नौ सौ बयालीस बिलियन, यानी करीबन तीन दशमलव नौ चार ट्रिलियन डॉलर पर। और अब सिर्फ भारत को चाहिए 50 से लेकर 55 बिलियन डॉलर वो अपनी जीडीपी में ऐड करे, जो कि आने वाले कुछ हफ्तों में होने जा रहा है। और उसके बाद भारत की जीडीपी पहुँच जाएगी चार ट्रिलियन डॉलर पर, यानी कि सिर्फ 100 बिलियन डॉलर दूर होंगे हम जापान को पछाड़ने से। फिर उसके बाद सिर्फ 500 बिलियन डॉलर हमें अपनी जीडीपी में और ऐड करने हैं, जिसके बाद भारत की जीडीपी साढ़े चार ट्रिलियन डॉलर के पार आसानी से पहुंच जाएगी और हम दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक महाशक्ति ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। हालांकि आप में से कई लोग कहेंगे कि यार जितना कहने में आसान लगता है एक्चुअल में उतना आसानी है नहीं, लेकिन आपको बता दूं कि एक्चुअल में भी इतना आसान है, क्योंकि भारत की जीडीपी ग्रोथ पिछले कई क्वार्टर से लगातार सात से लेकर आठ परसेंट की रफ्तार से बढ़ रही है। यानी कि अगर हम इसी रफ्तार को मेंटेन करते हैं तो इस समय जो ये फाइनेंशियल ईयर चल रहा है 2024-25, जो शुरू हुआ था एक अप्रैल 2024 से और ख़त्म होगा 31 मार्च 2025 को, तो इस रफ्तार से करीबन हमारी जीडीपी साढ़े तीन सौ बिलियन डॉलर के आसपास आराम से बढ़नी चाहिए। यानी कि ये बात तो बिल्कुल तय है कि इसी साल 2024 में हम जापान को आराम से पछाड़ देंगे और जर्मनी के साथ जो हमारा गैप है उसे भी हम नैरो कर देंगे। वहीं नेक्स्ट ईयर यानी कि 2025 में भारत की जीडीपी में हम करीबन 400 बिलियन डॉलर और ऐड कर सकते हैं, यानी कि 2025 में भारत जर्मनी को भी आराम से पछाड़ सकता है। भारत के हाथ में सारी चीजें हैं। अगर भारत सही से अपनी अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाता है जैसे बढ़ाता आया है, थोड़े और इकोनॉमिक रिफॉर्म करता है, तो जर्मनी को 2025 में पछाड़ना कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात है पांच ट्रिलियन डॉलर आंकड़े को छूना। उसमें बताया जा रहा है कि भारत को डेढ़ से लेकर दो साल का वक्त अभी और लग सकता है इसी सात से लेकर साढ़े सात परसेंट की रफ्तार से। लेकिन अगर भारत किसी तरीके से इस रफ्तार को साढ़े आठ से लेकर साढ़े नौ परसेंट के आसपास तक ले जाता है ना, तो उसके बाद तो भारत की जीडीपी पांच ट्रिलियन डॉलर के बहुत ही ज्यादा करीब पहुंच जाएगी। इसकी भी संभावना है कि हम इस आंकड़े को छू भी लें, जो कि एक ऐतिहासिक आंकड़ा होगा कि मॉडर्न इंडिया के इतिहास में कभी भी भारत की जीडीपी इसके आसपास नहीं पहुंची है। वहीं इसे देखकर ब्रिटिश लोगों की लंका लगी पड़ी है। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों की अर्थव्यवस्था इस समय हिचकोले खा रही है, जो करीबन घटते घटते अब तीन दशमलव चार ट्रिलियन डॉलर पर पहुंच चुकी है। ये चीन, यूएस और यूरोप की हालत तो आपको पता ही है, सबके बुरे हालात हैं। वहीं पड़ोसी देश पाकिस्तान में भी खूब चर्चे हो रहे हैं कि भारत जो हमारे साथ आज़ाद हुआ मुल्क था, आज वो कहाँ पहुंच गया, दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने जा रहा है। और हम चौराहों पर खड़े होकर ये देख रहे हैं कि अपने देश को बैंकरप्ट होने से कैसे बचाएं।